Welcome to the Prayagraj institute. आज हम लोग बात करेंगे MP SPECIAL से संबंधित अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। हमारे सामने जो पहला प्रश्न है, पहला प्रश्न ये है कि समारोह और उनके आयोजन स्थल का कौन सा जोड़ा असत्य है। आपको बताना है कि कौन सा जोड़ा जो है वो मिसमैच है। तो पहला ऑप्शन है तानसेन संगीत समारोह ग्वालियर में, ये सही है क्योंकि तानसेन संगीत समारोह जो ग्वालियर में ही मनाया जाता है। ध्रुपद संगीत समारोह ये भी भोपाल में, ये भी जोड़ा सही है। अलाउद्दीन खां संगीत समारोह देवास, ये जो है वो मिसमैच है। तो इस हिसाब से इस प्रश्न के अनुसार जो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी। और कालिदास संगीत समारोह उज्जैन में मनाया ही जाता है, तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी, यही जो है असत्य है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न ये है कि विंध्याचल श्रेणी में ऊंची चोटी है, तो विंध्याचल श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी का आपको नाम बताना है। तो इसकी सबसे ऊंची चोटी का नाम है गुडविल चोटी। क्या? गुडविल चोटी या सद्भावना शिखर। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश के सर्वाधिक क्षेत्र में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? तो देखिए यहाँ पे जो सर्वाधिक क्षेत्र है, ये सर्वाधिक क्षेत्र में अगर बात किया जाए तो forty three point four, forty three point four percent में जो मिट्टी पाई जाती है वो है काली मिट्टी। और छत्तीस पॉइंट फाइव परसेंट की अगर बात किया जाए तो ये मिलेगी लाल पीली मिट्टी। तो इस प्रश्न में थोड़ा सा ये आप ध्यान रखिएगा, अगर आपसे पूछा जाए कि मध्य प्रदेश में सर्वाधिक क्षेत्र में या सबसे अधिक विस्तृत क्षेत्र में कौन सी मिट्टी पाई जाती है, तो उसका उत्तर है काली मिट्टी, और उसका प्रतिशत कितना है 43.4% लगभग। और दूसरे नंबर पे जो मिट्टी पाई जाती है वो पाई जाती है लाल पीली मिट्टी, जिसका प्रतिशत है 36.5%। अब चलते हैं हम अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न हमारे सामने ये है कि विभाजन परिषद के अध्यक्ष कौन थे? आपको बताना है कि विभाजन परिषद जब देश विभाजित हुआ उस समय जो विभाजन परिषद बनाई गई थी उसके अध्यक्ष कौन थे? तो उस समय उसके अध्यक्ष थे लॉर्ड माउंटबेटन। पहला ऑप्शन इसका सही है। अगला प्रश्न, बीना ऑयल रिफाइनरी मध्य प्रदेश के किस जिले में है? इस बीना में जो है आप इस तरीके से बीना को समझिए, ठीक है, छोटी की मात्रा, ठीक है। तो बीना ऑयल रिफाइनरी मध्य प्रदेश के जिस जिले में उस जिले का नाम है सागर, और यह जिस देश की सहायता से मना बनी है रिफाइनरी उसका नाम है ओमान। ओमान देश की सहायता से बी, बीना ऑयल रिफाइनरी को बनाया गया है। कुंवारी नदी का उद्गम स्थल कौन सा है? तो कुंवारी नदी का उद्गम स्थल आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे सही उत्तर है शिवपुरी का पठार, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश में कृषि उत्पादन बढ़ाने के लिए कौन सा विशेष खाद्यान्न उत्पादन कार्यक्रम चालू किया गया है? तो इस खाद्यान्न उत्पादन बढ़ाने के लिए कौन सा विशेष खाद्यान्न उत्पादन कार्यक्रम चालू किया गया है? तो इस कार्यक्रम का नाम है थ्रस्ट, ऑप्शन ए सही है। अगला प्रश्न, भारत में राष्ट्रपति बनने योग्य व्यक्ति को इस उम्र से कम नहीं होना चाहिए। तो किस उम्र से कम नहीं होना चाहिए? तो 35 साल से कम उम्र नहीं होनी चाहिए। अगला प्रश्न, 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश में साक्षरता का प्रतिशत कितना था, ये आपको बताना है। तो साक्षरता का प्रतिशत था 70.63, ऑप्शन नंबर सी 70.63। अगला क्वेश्चन ये है कि राष्ट्रीय किसान दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय किसान दिवस मनाया जाता है 23 दिसंबर को। और अगर आपसे पूछा जाए कि किसके जन्म दिवस के रूप में राष्ट्रीय किसान दिवस मनाते हैं, तो चौधरी चरण सिंह के जन्म दिवस पे 23 दिसंबर को राष्ट्रीय किसान दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न, बीना ऑयल रिफाइनरी की स्थापना कब हुई थी? तो बीना ऑयल रिफाइनरी की स्थापना हुई थी 2011 में। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा जिला नर्मदा नदी के मार्ग में शामिल नहीं है? या ये बताना है कि नर्मदा नदी के मार्ग में कौन सा जिला नहीं आता है। तो ये जिला है option number D, Vidisha. Madhya Pradesh की रेलवे लाइन, रेलवे लाइनें निम्न में से किसके अंतर्गत नहीं पड़ती हैं? तो ये जो है पूर्वी रेलवे के अंतर्गत नहीं आता है, बाकी के तीन जो है वो सही है। तो पूर्वी रेलवे के अंतर्गत नहीं आता है। रायसेन के किले का निर्माण किसने कराया था, ये आपसे पूछा गया है। तो रायसेन के किले का निर्माण कराया था राजा राज बसंती, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न, कठोरता की दृष्टि से हीरे के बाद कोरंडम का स्थान है। ठीक है, कठोरता की दृष्टि से हीरे के बाद कोरंडम का स्थान है। यह खनिज मध्य प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो वह जिला है सीधी। रानी अवंतीबाई की समाधि कहाँ है? तो रानी अवंतीबाई की समाधि पूछी जा रही है, तो रानी अवंतीबाई की समाधि है मंडला में, ऑप्शन नंबर डी। कौन सा जिला मध्य प्रदेश का चेरापूंजी कहा जाता है? तो मध्य प्रदेश का वह जिला जिसे चेरापूंजी कहते हैं वह जिला है अलीराजपुर। नेक्स्ट, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कहाँ स्थित है? यह संग्रहालय स्थित है भोपाल में। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश का पठार मध्य प्रदेश के किस प्राकृतिक प्रभाग को कहा जाता है? सॉरी, विंध्य का पठार मध्य प्रदेश के किस प्राकृतिक भाग को कहा जाता है? तो ये आता है बुंदेलखंड के पठार में, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश का प्रथम पर्यटन नगर कौन सा है? आपसे पूछा जा रहा है कि मध्य प्रदेश का प्रथम पर्यटन नगर कौन सा है, तो ये है शिवपुरी। मध्य प्रदेश की कौन सी परियोजना उत्तर प्रदेश के सहयोग से बनी है? आपको बताना है कि मध्य प्रदेश की कौन सी परियोजना जो है उत्तर प्रदेश के सहयोग से बनी है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर केन बहुउद्देशीय परियोजना। ऑप्शन नंबर बी, केन बहुउद्देशीय परियोजना। ठीक है, धार के आदित्य जोशी कौन से खेल से संबंधित है? तो आपको बताना है धार के आदित्य जोशी जो है वो बैडमिंटन खेल से संबंधित है। अगला, पुष्प की अभिलाषा के लेखक कौन है? पुष्प की अभिलाषा के लेखक हैं Makhanlal Chaturvedi, option number B. Chandu Sarwate निम्नलिखित खेलों में से किस खेल से जुड़े हुए हैं? तो ये जुड़े हुए हैं क्रिकेट से। अगला प्रश्न, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड की स्थापना, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड की स्थापना प्रदेश के किस नगर में की गई है? तो ये नगर है भोपाल। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा स्टेडियम इंदौर में नहीं है? तो इंदौर में जो स्टेडियम नहीं है उस स्टेडियम का नाम है Thakur Ranmat Singh stadium, option number C. National news print एवं पेपर कारखाने का निर्माण मध्य प्रदेश के किस नगर में है? तो ये है नेपा नगर, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा खेल मध्य प्रदेश की हर्षिता तोमर से संबंधित है? तो आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा खेल मध्य प्रदेश की हर्षिता तोमर से संबंधित है? तो ये है सेलिंग, ऑप्शन नंबर बी। भेड़ाघाट नामक पर्यटक स्थल किस जिले में है? तो भेड़ाघाट पर्यटक स्थल जो है वो है जबलपुर में। अगला प्रश्न, कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम स्थित है ग्वालियर में। अगला प्रश्न, वास्तुकला की प्रमुख पुस्तक समरांगण सूत्र के लेखक आपको बताना है। तो सामरांगण सूत्र के लेखक हैं राजा भोज। 1986 में इंग्लैंड के खिलाफ किस महिला टेस्ट क्रिकेट खिलाड़ी ने टेस्ट मैच में 190 रन बनाए थे? तो इनका नाम था संध्या अग्रवाल। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश में सबसे बड़ी अनुसूचित जनजाति कौन सी है? तो सबसे बड़ी अनुसूचित जनजाति मध्य प्रदेश की है भील। अगला प्रश्न, ठाकुर रणमत सिंह स्टेडियम किस शहर में? आपसे पूछा जा रहा है कि ठाकुर रणमत सिंह स्टेडियम किस शहर में? तो ये है रीवा। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? तो सबसे ऊंचा बांध है इन गां-, इंदिरा गांधी सागर बांध, सॉरी इसको ये ऑप्शन ए इंदिरा गांधी सागर, इंदिरा सागर बांध या इंदिरा गांधी सागर बांध। नेक्स्ट, अमी कामनी किस खेल से संबंध रखती हैं? तो ये संबंध रखती हैं स्नूकर से। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश सरकार लोक कलाओं के लिए निम्नलिखित में से कौन सी फेलोशिप प्रदान करती है? तो इस फेलोशिप का नाम है चक्रधर फेलोशिप।
अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश की खिलाड़ी वर्षा वर्मन का संबंध किस खेल से है? तो वर्षा वर्मन का संबंध है निशानेबाजी से, option number D. Hari Singh Gour राज्य पुरस्कार मध्य प्रदेश सरकार द्वारा किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ये दिया जाता है सामाजिक विज्ञान के क्षेत्र में। कमल चावला, कमल चावला किस खेल से संबंधित हैं? तो कमल चावला संबंधित हैं स्नूकर से। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश वित्त आयोग की स्थापना कब हुई? आपको बताना है कि मध्य प्रदेश वित्त आयोग की स्थापना कब हुई। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे, मतलब ऑप्शन बी। वर्ष 2018 में स्विस ओपन सुपर 300 बैडमिंटन का खिताब जीतने वाले खिलाड़ी कौन हैं? तो इस खिलाड़ी का नाम था समीर वर्मा। अगला प्रश्न, ताप्ती नदी का उद्गम स्थल निम्नलिखित में से कौन सा है? तो ताप्ती नदी जो है वो मुल्ताई से निकलती है, ऑप्शन सी। मध्य प्रदेश के निम्न खेल स्टेडियम और उनके स्थान में असंगत बताएं। आपको जो मिसमैच है उसका नाम बताना है, ठीक है। तो ऐशबाग स्टेडियम जबलपुर, यही मिसमैच है। ऐशबाग स्टेडियम है भोपाल में, कहाँ पे है? भोपाल। अगला प्रश्न, ग्रीष्म काल में मध्य प्रदेश का सर्वाधिक गर्म स्थान निम्नलिखित में से कौन सा है? तो ग्रीष्म काल में सबसे गर्म स्थान इनमें से जो है ग्वालियर है। मध्य प्रदेश में होलकर क्रिकेट एसोसिएशन की स्थापना कब की गई थी? तो 1941 में। मध्य प्रदेश की कौन सी नदी पश्चिम की ओर नहीं बहती है? तो ये नदी है चंबल, ऑप्शन डी। मुश्ताक अली इस खेल से संबंधित है। मुश्ताक अली का संबंध है क्रिकेट से, ऑप्शन एक। शीतकाल में मध्य प्रदेश का सर्वाधिक ठंडा स्थान निम्नलिखित में से कौन सा है? तो शीतकाल में सर्वाधिक ठंडा स्थान इनमें से है पचमढ़ी, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न, आवासीय खेलकूद विद्यालय प्रदेश में कहाँ है? तो ये है सीहोर में। खरमोर पक्षी के लिए विख्यात मध्य प्रदेश का प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान है। इस राष्ट्रीय उद्यान का नाम है सैलाना। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश एकलव्य पुरस्कार किस आयु वर्ग के खिलाड़ियों को दिया जाता है? तो ये दिया जाता है पुरस्कार 19 वर्ष से कम के खिलाड़ियों को। अगला प्रश्न, प्रसिद्ध H V J gas pipeline के लिए कंप्रेसर स्टेशन मध्य प्रदेश के किन जिलों में बनाया गया है? तो ये जिला है Jhabua and Guna, option number एक। विक्रम पुरस्कार की स्थापना कब हुई? तो ये है 1990। अगला प्रश्न, राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष थे। आपको बताना है कि राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे डॉक्टर फजल अली।
नौकायन के क्षेत्र में मध्य प्रदेश से संबंधित अर्जुन अवार्ड प्राप्तकर्ता कौन है? तो नौकायन के क्षेत्र में मध्य प्रदेश से संबंधित अर्जुन अवार्ड प्राप्त करता है जी एल यादव, ऑप्शन एक। निम्नलिखित में से किस वृक्ष से गोंद प्राप्त होता है? तो बबूल के वृक्ष से जो है वो गोंद प्राप्त होता है। अगला प्रश्न, भारतीय खेल प्राधिकरण के मध्य क्षेत्रीय परिषद स्थित है। ठीक है, तो भारतीय खेल प्राधिकरण का मध्य क्षेत्रीय परिषद कहाँ पे स्थित है? तो ये स्थित है ऑप्शन नंबर डी, भोपाल में। किस मध्य प्रदेश लेखक ने विकलांग श्रद्धा का दौर के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार जीता? तो इनका नाम है हरिशंकर परसाई। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश का निम्न में से यह खिलाड़ी पाकिस्तान हॉकी टीम का कप्तान बना, उनका नाम बताना है। तो ये थे लतीफ अनवर। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा बेमेल है? आपको बताना है कि कौन सा जोड़ा जो है वो बेमेल है, या ये कहा जाए मिसमैच है। ठीक है, तो यहाँ पे पहला है ज्योतिर्लिंग अमरकंटक, उदयगिरी की गुफाएं विदिशा, जहाज महल मांडू, भरतरी की गुफाएं उज्जैन। तो यहाँ पे आप साफ देख सकते हैं ज्योतिर्लिंग अमरकंटक, ये ऑप्शन जो है वो मिसमैच है। तो इस हिसाब से इस प्रश्न का उत्तर सही होगा ए। रामायण कला संग्रहालय मध्य प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो रामायण कला संग्रहालय ये स्थित है ओरछा में। ध्रुपद केंद्र मध्य प्रदेश के किस स्थान पर है? तो ध्रुपद केंद्र आपको मिलेगा भोपाल में। अगला प्रश्न, भारत भवन के वास्तुकार कौन हैं? तो भारत भवन के वास्तुकार हैं चार्ल्स कोरिया। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय जबलपुर में स्थित है, इसके दो खंडपीठ हैं, एक खंडपीठ इंदौर में है, तो दूसरा कहाँ स्थित है? तो दूसरा स्थित है ऑप्शन नंबर सी, ग्वालियर में। मध्य प्रदेश के पुराने विधानसभा भवन को, पुराने विधानसभा भवन को किस नाम से जाना जाता है? तो पुराने विधानसभा भवन को हम जानते हैं Gandhi Minto hall, option number B. प्राकृतिक गैस पर आधारित देश का प्रथम उर्वरक संयंत्र मध्य प्रदेश के विजयपुर नामक स्थान में स्थित है। ठीक है, ये है गुना में, ऑप्शन नंबर सी। मध्य प्रदेश में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? आपको बताना है मध्य प्रदेश में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं। तो उष्णकटिबंधीय मानसूनी वन पाए जाते हैं। भगोरिया नृत्य किस जनजाति से संबंधित है? तो भगोरिया नृत्य जो है वो भील जनजाति से संबंधित है। मध्य प्रदेश में सांची का स्तूप किस जिले में स्थित है? तो यह है जिला रायसेन जिला। अगला प्रश्न, आठवीं और बारहवीं शताब्दी के मध्य चंदेलों द्वारा खजुराहो में निर्मित पिचासी मंदिरों में से अब कितने मंदिर शेष बचे हुए हैं? तो इनकी संख्या है बाईस।
मध्य प्रदेश में मंडी द्वीप औद्योगिक क्षेत्र कहाँ स्थित है? तो आपको बताना है कि मध्य प्रदेश में मंडी द्वीप औद्योगिक क्षेत्र किस जिले में स्थित है? तो ये जिला है रायसेन जिला। अगला प्रश्न, देश में सफेद शेर मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान में पाए जाते हैं? तो ये जिला है, ये है राष्ट्रीय उद्यान बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। मध्य प्रदेश की प्रथम महिला न्यायाधीश का नाम क्या है? तो इनका नाम है सरोजनी सक्सेना। अहिरे लोक नृत्य किस जनजाति से संबंधित है? आपको बताना है अहिरे लोक नृत्य किस जनजाति से? तो यह है भारिया जनजाति। मध्य प्रदेश में प्रथम बाघ संरक्षण परियोजना कब और कहाँ शुरू की गई थी? तो मध्य प्रदेश में प्रथम बाघ संरक्षण परियोजना जो है उन्नीस सौ चौहत्तर में कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में। निम्न में से कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है? तो आपको बताना है कि कौन सा जो है वो सुमेलित नहीं है। तो ये है देवास इंद्रावती, ये मिसमैच है। तो इस तरह से ऑप्शन ए सही है। भारत का एकमात्र दक्षिणमुखी शिवलिंग कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है उज्जैन में। निम्न में से कौन सा बेमेल है? बताना है कि कौन सा जो है वो मिसमैच है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है बारना बाँध नर्मदा नदी। खजुराहो के विष्णु मंदिर की स्थापना किसने की थी? तो खजुराहो के विष्णु मंदिर की स्थापना की थी यशोवर्मन चंदेल ने। इसके बाद हम बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, विवादास्पद नर्मदा सागर परियोजना के अंतर्गत नर्मदा सागर बाँध खरगोन जिले में कहाँ निर्माण निर्माणरत है? तो इस जगह का नाम बताना है आपको। तो ये है पुनासा रिवर पे। गोटमार का खेल, आपको बताना है गोटमार का खेल कहाँ पर प्रचलित है? तो गोटमार का खेल जो है वो छिंदवाड़ा में। कालिदास समारोह कहाँ मनाया जाता है? तो कालिदास समारोह उज्जैन में मनाया जाता है। मध्य प्रदेश का यह क्रिकेटर विदेश में टेस्ट शतक लगाने वाला पहला भारतीय था। ठीक है, तो कौन? तो सैयद मुश्ताक अली। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन से अब तक मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री पद पर लगातार सर्वाधिक काल तक कौन बने रहे हैं? सर्वाधिक काल तक कौन बने रहे हैं? तो इस प्रश्न को अभी हम कैंसिल करते हैं। ठीक, अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश शासन द्वारा प्रदेश के खेल प्रशिक्षकों को दिया जाने वाला राज्य पुरस्कार कौन सा है? तो इस पुरस्कार का नाम है विश्वामित्र पुरस्कार। अगला प्रश्न, पूरी उड़ीसा के कोणार्क मंदिर के भांति मध्य प्रदेश के उमरी व मड़खेरा में भी सूर्य मंदिर है। ठीक है, ये स्थान किस जिले में है? तो ये जिला है टीकमगढ़। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश खेल प्राधिकरण का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? तो मध्य प्रदेश खेल प्राधिकरण का पदेन अध्यक्ष होता है खेल मंत्री, ऑप्शन बी।
प्रादेशिक वित्त आयोग, प्रादेशिक वित्त आयोग का वर्णन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? तो ये अनुच्छेद है 243 आई। देश का पहला राज्य कौन सा है जिसने स्कूलों में खेल हेतु एक कालखंड अनिवार्य घोषित किया? तो इस इस प्रदेश का नाम है मध्य प्रदेश। अगला प्रश्न, आदिवासा, आदिवासी कला, लोक कला और पारंपरिक कला के क्षेत्र में मध्य प्रदेश सरकार द्वारा कौन सा सम्मान प्रदान किया जाता है? तो इस सम्मान का नाम है तुलसी सम्मान। मध्य प्रदेश राज्य क्रीड़ा परिषद का गठन कब किया गया था? तो मध्य प्रदेश राज्य क्रीड़ा परिषद का गठन किया गया था 1960 में। भोपाल के निकट मंडी द्वीप देश का प्रथम ऑप्टिकल फाइबर का कारखाना है, किस देश के सहयोग से स्थापित किया जा रहा है? तो ये स्थापित किया जा रहा है जापान के सहयोग से, ऑप्शन नंबर सी। अमिताभ विजयवर्गीय किस खेल से संबंधित हैं? आपको बताना है कि अमिताभ विजयवर्गीय किस खेल से संबंधित है, तो ये हैं क्रिकेट से संबंधित। मध्य प्रदेश वित्त आयोग का पहला कार्यकाल क्या था? तो मध्य प्रदेश वित्त आयोग का कार्यकाल बताना है, तो ये है उन्नीस सौ छियानवे से 2001। मध्य प्रदेश में खेल के क्षेत्र में मुख्यमंत्री कप की शुरुआत कब हुई? तो ये स्टार्ट हुआ है 2015 से। मध्य प्रदेश की सर्वाधिक ऊंची चोटी धूपगढ़, जो कि 1350 मीटर है, निम्नलिखित में से किस भाग में स्थित है? तो धूपगढ़ आपको मिलेगी सतपुड़ा मैकाल श्रेणी में। कहाँ? सतपुड़ा मैकाल श्रेणी। मध्य प्रदेश में खेलों का बढ़ावा देने हेतु विधायक कप की शुरुआत कब की गई थी? तो विधायक कप की शुरुआत हुई थी 5 जनवरी 2017 से। मध्य प्रदेश में चंबल नदी का उद्गम स्थल जानापाव निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में स्थित है? तो जानापाव स्थित है रीवा पन्ना का पठार क्षेत्र में। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश बैडमिंटन एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी? तो मध्य प्रदेश बैडमिंटन एसोसिएशन की स्थापना हुई थी अक्टूबर 1946 में। तो ये प्रश्न समाप्त होते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा, जैसा भी लगा हो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।